नेमिनाथ महापुरुष हुए, महावीर से पहले हुए नेमिनाथ। यही तो वो महापुरुष हुए कि जिन्होंने जीव दया से प्रेरित होकर प्राणी मित्र और विश्व मित्र की भूमिका निभाई और न केवल पीड़ित जनता वरन पशु पक्षियों की पीड़ा को भी दूर करने के लिए उन्होंने सारे संसार में करुणा का पैगाम दिया। इसलिए नेमिनाथ दुनिया के पहले महाकरुणावतार हैं। राजाओं का जमाना था सो बलियाँ दी जाती थी, बारात में पशु पक्षियों का कत्ल किया जाता था, उनका मांसाहार करवाया जाता था, लेकिन नेमिनाथ ने कहा मैं ऐसा कोई विवाह नहीं करना चाहता कि जिसमें एक व्यक्ति के आनंद के लिए, एक व्यक्ति के राज वैभव को दिखाने के लिए हजारों हजार पशुओं की बलि दी जाए। हजारों हजार पशुओं की बलि देने के बजाय मैं अपने विवाह की बलि देता हूँ। और तब उन्होंने विवाह करने की बजाय वो निकल पड़े, नेमिनाथ निकल पड़े गिरनार की धरती की ओर। <laughs> अपना बहुत चर्चित गीत है, सब लोग उसे बहुत प्यार से गाते और गुनगुनाते हैं कि जहाँ नेमी के चरण पड़े गिरनार की धरती है, वो प्रेम मूर्ति राजुल उस पथ पर चलती है। कि नेमिनाथ की पत्नी पहुँचती है नेमिनाथ के पास, अरिष्ट नेमी के पास, और जाकर कहती है प्रभु अपना हाथ मेरे सिर पर रखो, आपने मुझे पत्नी न बनाया कोई बात नहीं, लेकिन अपने चरणों की दासी बनाइए, अपनी साध्वी बनाइए और इस तरह से मुझे धन्य कीजिए। और तब राजुल कहने लगी कि सौभाग्य कहाँ सहगमन करूँ, अनुगमन करूँ, ऐसा वर दो। सौभाग्य कहाँ सहगमन करूँ, अनुगमन करूँ, ऐसा वर दो। जो हाथ हाथ में नहीं दिया वो हाथ शीश पर तो रख दो। ये हाथ हमारे अपने शीश पर धर दो, बस प्रभु तुम्हारी इतनी कृपा काफी है, तुम्हारा इतना प्रेम काफी है। और तब जन्म जन्म के जो पति पत्नी थे, जन्म जन्म के जो मीत थे, वो नेमिनाथ के वक्त में मुक्ति के मुसाफिर बन गए, मुक्त हो गए।
प्रेम हो तो नेमी और राजुल जैसा हो, अनुराग हो तो नेमी और राजुल जैसा हो, पति पत्नी कोई हो तो नेमी और राजुल जैसे हो कि जिसमें व्यक्ति मरेगा नहीं, मुक्त होगा, और अकेला ही मुक्त नहीं होगा, जिसके साथ फेरे खा करके और साथ साथ जीने और मरने की प्रतिज्ञा ली है, उसके भी मुक्ति का प्रबंध होगा। ये महापुरुषों की महानता है। मेरे पापा ने भी संन्यास लिया, जैसे नेमीनाथ ने संन्यास लिया, मेरे पापा ने भी संन्यास लिया, और न केवल मेरे पापा ने संन्यास लिया, मेरी मम्मी ने भी संन्यास लिया। जैसे नेमी और राजुल ये दो प्रेम के एक सूत्र में बंध गए थे, ऐसे ही मेरे मम्मी पापा हुए जो कि प्रेम के एक सूत्र में बंध गए थे, मगर उन्होंने पति पत्नी के रूप में जीवन की शुरुआत जरूर की, मगर जीवन का समापन उन्होंने पति पत्नी के रूप में नहीं किया। उन्होंने अपने जीवन के समापन के लिए परमेश्वर का हाथ थाम लिया। और अकेले मेरे पिता ने ही परमात्मा का हाथ नहीं थामा, अकेली मेरी मां ने ही परमात्मा का हाथ नहीं थामा, दोनों ने एक दूसरे का हाथ थामा और दोनों ने एक साथ परमात्मा का हाथ थाम लिया, और तब दोनों ही मुक्त हो गए। अगर मेरे पिता ऐसा न करते तो उनकी मृत्यु होती, अगर वे केवल पत्नी का हाथ थामते तो उनकी मृत्यु होती, पर उन्होंने पत्नी का हाथ थामने के बाद परमात्मा का हाथ थाम लिया, इसलिए उनकी मुक्ति हो गई, वे सिद्ध हो गए, वे मुक्त हो गए। मेरी मां अगर केवल अपने पति का हाथ थामती तो केवल सुहागन कहलाती, लेकिन उन्होंने एक ऐसे पति का हाथ थाम लिया कि जिसने आगे जाकर के परमात्मा का हाथ थामा, तो मेरी मां एक पति की सुहागन न बनी, वरन वो अमर सुहागन बन गई कि जिससे सुहाग कभी उजड़ नहीं सकता, कभी हट नहीं सकता। सिंदूर से ही अगर सुहाग का श्रृंगार करते रहोगे तो ये सिंदूर तो रोज लगेगी और रोज पूछेगी। एक ऐसा सिंदूर लगाओ जो हर दूरियों को दूर कर डाले, मुक्त कर डाले। तो नेमीनाथ मुक्त हो गए, मेरे पिता भी मुक्त हो गए।
अगर मैं भी घर गृहस्थी के झमेले में उलझ जाता तो मेरी भी शादी होती, एक बीवी होते, दो बच्चे होते और एक वो दुकान के बीच में और घर के बीच में गधे की खाटनी वाली दिनचर्या शुरू हो जाती है। वही घर से घाट और घाट से घर। लेकिन मेरी जिंदगी ने भी नए मोड़ लिए, नई दिशाएं थामी, परमात्मा का हाथ थामा, इसलिए मेरे हाथ सदा केसरिया रहते हैं। आपके हाथ तो एक बार पीले हुए होंगे, मेरे हाथ तो रोज ही पीले रहते हैं। आपका तो हाथ थामना पड़ता है, मेरा तो हाथ उसने थाम ही लिया है। प्रभु तुम्हारे करीब आने को तैयार हैं, बशर्ते तुम थोड़ा प्रभु के करीब जाने को तैयार हो जाओ। प्रभु तुम्हें अपनी दौलत देने को तैयार है, बशर्ते तुम थोड़ी सी अपनी दौलत उसके नाम पर लौटा दो। प्रभु तुम्हारी दरिद्रता हरने को तैयार है, बशर्ते तुम थोड़ी सी दरिद्रों की दरिद्रता दूर कर दो, तो प्रभु तुम्हारी दरिद्रता दूर कर देंगे। प्रभु तुम्हें तुम्हारा रास्ता दिखाने को तैयार है, बशर्ते तुम थोड़ा सा पथहारों को पहले रास्ता दिखा दो। तुम उसकी तरफ बढ़ के तो देखो, तुम उसकी तरफ दस कदम बढ़ के देखो, वो तुम्हारी तरफ सौ कदम बढ़ के आ जाएगा। तुम उसके लिए चार आंसू ढुलका के तो देखो, वो तुम्हें अपने आंखों के गंगा जल से अभिषिक्त कर देगा। उसका अनुग्रह अनूठा है, असीम है, उसकी कृपा अपार है। जो घूंट घूंट पीता है वही जानता है उसकी कृपा कितनी है। जो दिल के देवालय में उसका ध्यान धरता है वही जानता है उसकी कृपा कितनी अनूठी है। जो आंखों में उसके दिव्य स्वरूप को बसाता है वही जानता है कि उसका नूर कैसा है। जो उसके नाम को लेकर अपने हर दिन की शुरुआत करता है वही जानता है कि जिह्वा पर उसका स्वाद कैसा है, उसका माधुर्य कैसा है। मैं मजा लेता हूं, मैं केवल जिंदगी का मजा लेता हूं भाई, मैं केवल मजा लेता हूं, बाकी मुझे कोई लंबा चौड़ा ज्ञान नहीं है। मैंने कोई दुनिया भर की किताबें पढ़ नहीं रखी है और किताबों को पढ़ने का मैंने कोई ठेका भी नहीं ले रखा है। मैं कोई लंबा चौड़ा गुरु भी नहीं हूं। हाँ, टीचर कह दो भाई मुझे, मैं भी किसी टीचर से पढ़ा हूं, आप लोगों को पढ़ा देता हूं। तो एक मां जैसे बच्चे को तैयार कर देती है, तो मां जननी भी हो जाती है, मां गुरु भी हो जाती है। मैं भी ऐसा ही हो गया समझ लो।
तो मैं गुरु नहीं हूं, मैं मां हूं और एक मां का दायित्व पूरा कर रहा हूं। अंगुली थाम रहा हूं, खुद भी चल रहा हूं और आपको भी चला रहा हूं। पार्श्वनाथ भी हुए और पार्श्वनाथ जब गंगा के किनारे कमठ पंचाग्नि तप कर रहा था तो कहते हैं कि लकड़ियां जला के तपस्या कर रहा था। तो पार्श्व कुमार राजकुमार थे, मगर वहां पहुंचे और उन्होंने दूर से ध्यान से देखा तो पता चला कि उन लकड़ियों के बीच में एक सांप का जोड़ा भी जल रहा है। उन्होंने तपस्वी को ललकारा और कहा कि ऐसा तप क्या काम का कि जिसमें किसी की हत्या और हिंसा हो रही हो। पार्श्व कुमार लकड़ियों को बाहर निकलवाते हैं, चिरवाते हैं, उनमें से झुलसे हुए सांप सर्पिणी निकलते हैं। पार्श्व कुमार उनको धर्म मंत्र सुनाते हैं। और ये घटना हमें यही तो सिखाती है कि हमें भी अगर जिंदगी में कोई घायल इंसान मिल जाए तो हमें उसे धर्म मंत्र सिखाना सुनाना चाहिए। शायद जैसे पार्श्व कुमार ने उस सांप और सर्पिणी को धर्म मंत्र सुनाया और उस मंत्र को श्रवण करने से उनका उद्धार हो गया। जैसे राम का पांव छुआ तो पत्थर अहिल्या बन गई, तो पत्थर का उद्धार हो गया, अहिल्या का उद्धार हो गया। ऐसे उस सांप और सर्पिणी का उद्धार हो गया और वो मर करके देव बन गए, धरणेंद्र और पद्मावती के रूप में। अगर कभी कोई घायल मिल जाए तो हम लोगों को भी ऐसे ही और कोई सेवा बन जाए तो जरूर कर देना, पर कम से कम उनको धर्म मंत्र जरूर सुना देना। शायद इसी बहाने फिर से हम किसी के देव रूप में जन्म देने के निमित्त और आधार बन जाए। ये बहुत बड़ी सेवा होगी, बहुत बड़ी जीव दया होगी, बहुत बड़ी विश्व मैत्री को साधने का सूत्र होगा। विश्व मित्र बन जाओ, सबके मित्र। आप मेरे भी मित्र बन जाओ, मेरे गुरुओं के गुरुओं के भी मित्र बन जाओ, अपने पड़ोसी के भी मित्र बन जाओ, अपने बच्चों के भी मित्र बन जाओ, अपने माँ-बाप के भी मित्र बन जाओ, अपने समाज के मित्र बन जाओ, इस पूरी दुनिया के मित्र बन जाओ। धर्म हमें विश्व मित्र बनना सिखाता है, प्राणी मित्र बनना सिखाता है, सबसे प्रेम, सबकी सेवा।
लेकिन पार्श्व कुमार का जीवन हमें प्रेरणा देता है कि अज्ञान तपस्या कभी मत करना। जब भी तपस्या करो तो ज्ञानपूर्वक तपस्या संपादित करना, ताकि वो तपस्या हमारी आत्मा की शुद्धि के लिए हो, मन के विकारों को क्षय करने के लिए हो, मन में पलने वाले क्रोध, कषाय, वैर, वैमनस्य की गांठों को खोलने वाला हो। केवल भूखे मरने से क्या होगा? शरीर को तपाना तो एक आधार है भाई। तपाने का उद्देश्य तो मक्खन को तपाना है, तपेले को तपाना पड़ता है, क्योंकि बगैर तपेले को तपाए मक्खन को तपाया नहीं जा सकता, इसलिए तपेले को तपा रहे हैं। ये काया तपेले की तरह है, तो इस काया को अपने लिए तपीली समझो, तपेला समझो। तपेले को तपाना लक्ष्य नहीं है, मक्खन को घी के रूप में बदलना हमारा लक्ष्य है। अब ये अलग बात है कि तपेला तप रहा है।